नमस्कार आप देख रहें देश रोजाना और मैं हूँ बेनजिर हाश्मी बुलिटिन में शुरुवात करेंगे पहले दिन बर की कुस्तादा सुर्खियों की फिर बात करेंगे हर्याड़ा की बड़ी और खास खबरों की दिली के सीम अर्विन केजडिवाल अपनी पतनी के साथ पहुँचे हन्मान मंदिर कल 177 दिन बाद हुए जेल से रहा स्वागत में पठा के जलाने वालों पर हुई एफाईयार कॉलकता डॉक्टर रेप मडर केस में ममता जूनियर डॉक्टरों से मिलने पहुची ममता ने कहा मुख्य मंत्री नहीं दीदी आई है तेज बारिश से ताज मेल की छत से टपका पानी तो वहीं हर्याना के अंडर बिल्ज में कार डूमने से दो लोगों की हुई मौत इसके अलावा उत्राखंड में चार धाम यात्रा रोकी गई शुमला मज़िद विवाद के चलते हिमाशल के पाच जिलों में प्रदशन जारी सेकडों लोगों ने संजोली में पुलिस लाठी चार्ज के विरोध में निकाली रहा लिया बजार रहे बंद सुनीता विलियम्स स्पेस स्टेशन से अमेरिकी चुनाब में डालेंगी वोट पृत्वी से दूर प्रेस कोंफरेंस करके कहा मुझे स्पेस में रहना पसंद हर्याणा में पीम मोधी ने पहली बार की विधान सबा चुनाबी राली मोधी बोले कॉंग्रेस के लोगों के मुँ में किसानों की मौत का पाप MSP पर जूट फलाया इस सब्ते सोने चान्दी के दामों में रही तेजी सोना 1113 रुपे बढ़कर 73,044 रुपे पर पहुचा तो वही चान्दी 86,100 रुपे पर्तिकलों बिक रही तो ये थी दिनबर की कुस्ताजा सुर्खिया अब बात करते हैं हर्याणा की बड़ी और खास खबरों की हर्याणा की बड़ी खबरों की शुरुआत करते हैं फरीदबाद से जहां बीती रात बारिश आफद पनकर वर्सी दरसल तेज बारिश के चलते देर रात ओल्ड फरीदबाद के रेलवे अंडर बिज में पानी भर गया जिसके कारण गाड़ी में सवार SGFC बैंक के मैनेजर और कैशियर की डूबने से मोत हो गई बताया जा रहा है कि कार के लोग होने के कारण वे समय पर बाहर नहीं निकल पाए जिसका रात भार रेस्क्यू जारी रहा और सुबा डेट बोडी पानी से बहार निकाली गई जिसको फरीदबाद नागरिक अस्पताल में पॉस्मोर्टम कराने के बाद परिजनों को सोब दिया गया हर्याडा के सीम नायप सायनी चुना प्रशार के लिए लाडवा पहुँचे जहां इस दोरान उन्होंने कारेकरताओं को भी अहवान किया कि वै घर घर जाकर केंद्र वे परदेश की भासपा सरकार दुआरा किये गए कारें से लोगों को अबगत कराए दरसली जोरान सायनी पुर्व मुखे मंत्री भुपेंद्र सिंग हुड़ा पर तंच कस्ते हुए नजर आये और उन्होंने कहा कि भुपेंद्र हुड़ा ने अपने शाशनकाल में किये भ्रश्चाचार के आधार पर वोट मांग रहे हैं जबकि हम भाश्चा सरकार में किये गए कारों के बल पर लोगों के बीच में हैं लोग भ्रश्चाचार को नहीं बलकि विकास को तवज्चो देते हुए भाश्चा को पूर बहुमत के साथ विज़ई बनाएंगे साथ इसानी ने कहा कि हुड़ा कहने लगे हैं कि कॉंग्रेस की सरकार आ रही है भाजपा जा रही है वे लोगों को गुमरा करने की वज़ाए भाजपा सरकार में हुए कारों को भी देखें और तुनला करें कि किसने क्या किया उन्होंने ये भी कहा कि केंद्र की मोधी सरकार के साथ परदेश ने मिलकर इतने कारे किये हैं कि कोई भी सरकार नहीं कर पाई अब पर्देश को और हर्याड़ा को आगे ले जाना है जिसके लिए जन्ता ने फिर से भाजपा की सरकार पूर बहुमत से बनाने का मन बना लिया है हर्याड़ा के शुनाग में भाजपा कॉंग्रेस के बीच सीधा मुकावला है वहीं आपको यह भी बता दें कि पर्देश में पिछले दस साल से भाजपा की सरकार है सरकार के खिलाब का वोट अब तक कॉंग्रेस के पास जा रहा था मगर अब कहीं ना कहीं केजरिवाल के बहार आने से स्थिती बजल सकती है दरसल हर्याडा विधानसभा चुनाप की गहमा गहमी के बीच आप नेतावे दिल्ली के सीम केजरिवाल शुकरवार को जेल से बहार आ गए है उनके बहार आने से आमादी पार्टी के कारे करतम में खुशी और जोश है वे आप इधानसभा के चुनाप परचार भी करेंगे एक जानकारी के अनुसार केजरिवाल दरजन से जादा रैलिया करने वाले हैं इसमें कांग्रेस को थोड़ा सा नुकसान भी जेलना पड़ सकता है अर्विन केजरिवाल पूरे हर्याडा में परचार करने वाले हैं इससे भाशपा के खिलाब पढ़ने वाले वोट आपके खाते में आना तय है पिछले विधान सबाच चोनाब में जच्पा मजबूत स्थीती में थी 2019 के चोनाब में जच्पा ने 10 सीटे जीती और 23 विधान सबाच सीटे ऐसी थी जहां उसने कांग्रेस का खेल विगार दिया इसलिए आपको कमजोर नहीं आँका जा सकता हरियाना विधान सबाच चोनाब से पहले बीजेपी को आज फिर से दो बड़े जटके लग गए है दरासल पूर्व विधायक सुकविंदर मांडी और जय परकाश कुपता कॉंग्रेस में शामिर हो गए आपको बता दे वार्दा से सुकविंदर मांडी और करनाल से जय परकाश कुपता विधायक रह चुके हैं जिन्होंने आज अपने सैक्डो समर्थकों के साथ भाश्पा नेताओं ने कॉंग्रेस जोयन की आपको बताते चले की बीजेपी छोड़कर अब तक 50 से ज्यादा विधायक, पूर्व विधायक, पूर्व सांसद और पूर्व मंत्री कॉंग्रेस में शामिल हो चुके हैं टिकट वटवारे के बाद से बीजेपी में जबर्दस भगदर मची हुई है दोनों बीजेपी नेताओं ने दिल्ली में कॉंग्रेस जोयन की हर्याडा की नेता परतिपक्ष और पूर्व मुखे भूपेंदर सिंग हुड़ा की उपस्थिती में कॉंग्रेस पार्टी वे शामिल हुए हर्याडा में 24 सरगर्मियों के बीज परधान मंतरी नरेंदर मोधी आज हर्याडा पोचे जहां उन्होंने कुरुछेत्र के ठीम पार्क में जनसभा को सम्बोधित किया बता दे इस से पहले हर्याडा सीयम नायव सैनी ने भी मंच से लोगों को सम्बोधित किया दरसल पीम मोदी ने अपना संबोधन बड़े ही अनोखे अंदास में शुरू किया परधान मंतरी हर्याणवी भाषा में बोले नोजवानों को मेरी राम राम के साथ कहा आज गीता की धर्ती पर आके मनने घणी खुशी हो रही है पुरुचेतराना और भारती संस्कृती के दर्शन करना मन को भर देता है आपको बता दे कि पीम ने कहा कि अभी कुछ महीने पहले लोकसभशनाव के दोरान में आप से आश्यवाद मांगने आया था मैंने कहा था कि भास्वा सरकार के सो दिन बड़े ही महतपूर होंगे गरीब यूवाओ किसानों महीलाओ को मजबूत बनाने वाले हैं अभी सो दिन पूरे भी नहीं हुए और हमारी सरकार ने 15 लाग करोड रुपे के नए काम शुरू करवा दिये हैं रैली में जीटी बेल्ट पर लगते छे जिलो की 23 विधांसवा सीटों के उम्मीदवार मोजूद रहे इन में करनाल, कुरुचेत्र, अंबाला, पंच्छकुला, यमना नगर, केथल के कैंडिडिट भी शामिल थे हर्याडा चोनाब को लेकर 12 सितंबर को नमांकन खत्म हो चुके हैं, अब 5 अक्टूबर को वोटिंग और 8 अक्टूबर को नतीजे घोशित किये जाएगे तो यह थे दिन बर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ, हर्याडा की खास खबरे कर फिर होगी मुलाकात, ऐसी ही खास खबरों के साथ, अब तक लिए बने रहे हैं हमारे साथ, और देखते रहे हैं देश रोजाना, नमस्कार हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक या इंस्टेग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें